नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर आ रही है arvind kejriwal के मंत्री Manish Sisodia से जुड़ी हुई। दरअसल Manish Sisodia के घर पर इस वक्त CBI की छापेमारी चल रही है। बता दें कि दिल्ली में लागू हुई नई शराब नीति को लेकर के हुए भ्रष्टाचार में ये आरोप लगाया गया है Manish Sisodia पर, जिसकी वजह से आज CBI की टीम उनके घर पर पहुंची है और लगातार छापेमारी की जा रही है। आपको बता दें कि इस संबंध में लगातार सभी दलों के नेताओं ने इस पर प्रतिक्रिया दी है। आपको बता दें कि जहां BJP के नेताओं ने इस पर प्रतिक्रिया देते हुए ये कहा है कि भ्रष्टाचारी कितना भी नया चोला ओढ़ ले, लेकिन अगर उसने भ्रष्टाचार किया है तो उसके भ्रष्टाचार सिद्ध होंगे। इसी के साथ ही Congress के नेता संदीप दीक्षित ने भी इस पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि यह कोई नई बात नहीं है कि aam aadmi party के मंत्रियों के यहाँ इस कदर CBI की रेड पड़ती है। इससे पहले चाहे शिक्षा नीति को लेकर के हो या फिर अभी शराब नीति में लेकर के जिस तरीके से CBI की रेड पड़ रही है, तो ये जो चीजें हैं वो पहले ही हो जानी चाहिए ताकि इतने बड़े लेवल में कोई करप्शन ना हो सकता था। आपको बता दें BJP के तमाम नेताओं ने, चाहे फिर बात दिल्ली के BJP प्रदेश अध्यक्ष आदेश गुप्ता की करें, परवेश सिंह साहिब की करें या फिर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर की करें, सभी ने इस पर प्रतिक्रिया देते हुए सीधे तौर पर कहा है कि अगर जो विभाग kejriwal ने अपने मंत्रियों को दिए हैं, अगर वो खुद भी इसमें से कोई विभाग रखते हैं तो उनका भी करप्शन सीधे तौर पर सामने आता। जहां उनके एक मंत्री सत्येंद्र जैन ऑलरेडी जेल में है, तो उनके मंत्री जो हैं Sisodia, दूसरे मंत्री, उनके ऊपर भी अब CBI रेड कर रही है और जल्द ही उनके भी आरोप सिद्ध हो जाएंगे और वो भी जेल में जाएंगे। साथ ही BJP नेताओं ने यह भी आरोप लगाया कि इस जो पूरी चीजें हैं उसके मास्टरमाइंड दरअसल arvind kejriwal ही हैं, इसी वजह से उन्होंने कोई भी विभाग अपने अंडर पर नहीं रखा। आपको बता दें दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia के घर पर CBI की छापेमारी चल रही है। मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने इस पर पहला रिएक्शन देते हुए टाइमिंग को लेकर के बड़ा सवाल उठाया है। उन्होंने कहा कि Sisodia के घर पर छापा उस दिन मारा गया जिस दिन अमेरिकी अखबार में Sisodia की तारीफ की गई है। आपको बता दें ये छापेमारी दिल्ली में नई excise policy में भ्रष्टाचार के आरोपों को लेकर की गई है।
पिछले महीने दिल्ली के एलजी ने इस मामले में जांच की सिफारिश की थी। वहीं बता दें कि इस पर प्रतिक्रिया देते हुए सभी दलों के नेताओं ने जमकर aam aadmi party को घेरा है। बता दें, BJP सांसद परवेश साहिब सिंह वर्मा ने कहा कि शराब माफियाओं के तार तेलंगाना से जुड़े हुए हैं, तो वहीं BJP नेता कपिल मिश्रा ने कहा कि तीसरा चोर केजरीवाल भी जल्द पकड़ा जाएगा।
जो मैंने बताया कि लिकर माफिया जो हैं वो अपना तेलंगाना से भी इसके तार जुड़े हुए हैं और इन्होंने कौन सा होटल बुक कराया हुआ था, वहाँ पे कौन सा स्वीट बुक कराया हुआ था, वहाँ पे कब कब Manish Sisodia गए, कौन कौन से रेस्टोरेंट में रात को वो जाके कहाँ कहाँ पे डील करते थे, किन किन लोगों से डील करते थे। इसमें एक दो आदमी नहीं है, इसमें प्राइवेट प्लेयर्स भी लगभग मैं समझता हूँ दस पंद्रह लोग हैं और इसमें सरकारी लोग भी हैं और इसमें Manish Sisodia भी खुद हैं। अब क्योंकि ये जो विभाग है ये Manish Sisodia के पास है, तो arvind kejriwal जी ने अपने पास कोई विभाग ही नहीं रखा, उन्होंने सारे विभाग अपने मंत्रियों को दे दिए। तो जो भी भ्रष्टाचार हो रहे हैं उनके आरोप सीधा मंत्रियों पे लग रहे हैं। अगर यही विभाग, वित्त विभाग अगर Manish Sisodia के पास, arvind kejriwal के पास होता तो आज वो जेल जाता।
आपको बता दें, परवेश वर्मा ने कहा कि शराब माफियाओं के तार तेलंगाना से जुड़े हुए हैं। उन्होंने कौन सा होटल बुक किया, किस रेस्टोरेंट्स में Manish Sisodia ने डील ब्रेक की, इसमें 10-15 प्राइवेट खिलाड़ी हैं, कुछ सरकारी लोग और Manish Sisodia खुद भी इसमें शामिल हैं। साथ ही उन्होंने ट्वीट कर यह भी कहा कि आठ साल में ना कोई अस्पताल बना है नया, न Sisodia ने कोई नया स्कूल बनाया। दसवीं के रिजल्ट में टॉप 10 रैंकिंग से दिल्ली बाहर रही है। दिल्ली के टैक्स पेयर्स का पैसा कहां लगाया अरविंद जी? सत्येंद्र जैन ने तो बोल दिया है मेरी याददाश्त चली गई है। क्या अब शिक्षा मंत्री, शराब मंत्री भी यही कहेंगे? साथ ही उन्होंने कहा कि आज केजरीवाल ने सभी विभाग अपने मंत्रियों को दे रखे हैं, अगर यही विभाग केजरीवाल के पास होता तो वो भी जेल जाते। इसी के साथ ही BJP नेता और केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने भी इस मुद्दे को लेकर सीएम arvind kejriwal पर हमला बोलते हुए कहा कि भ्रष्ट व्यक्ति स्वयं को बेकसूर साबित करने के लिए कितनी भी कोशिश कर ले, वो भ्रष्ट ही रहेगा। aam aadmi party द्वारा भ्रष्टाचार का ये पहला मामला नहीं है। दिल्ली में शराब की दुकानों में भारी भ्रष्टाचार हुए हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि arvind kejriwal को लोगों को बेवकूफ बनाना और देश के लोगों को संबोधित करना बंद कर देना चाहिए। साथ ही सत्येंद्र जैन जब भ्रष्टाचार में जेल गए, आपने तब भी उनको बर्खास्त नहीं किया। वो कहते हैं उनकी याददाश्त चली गई है। एक्साइज मंत्री एग्जीक्यूटिव मंत्री तो बन गए हैं, लेकिन मैं आशा करता हूं कि कहीं उनकी भी याददाश्त चली ना जाए। इसी के साथ ही केंद्रीय मंत्री ने कहा कि जिस दिन CBI को जांच दी उसी दिन शराब नीति वापस ले ली गई। अगर शराब नीति में कोई घोटाला नहीं था तो उसको वापस क्यों लिया गया? ये शिक्षा नहीं, शराब की बात हो रही है। जनता को मूर्ख न समझे आप केजरीवाल। और Manish Sisodia का असली चेहरा आज जनता के सामने आ चुका। वहीं आपको बता दें कि BJP दिल्ली के ऑफिशियल Twitter अकाउंट से केजरीवाल के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा गया कि दिल्ली के बदहाल शिक्षा और स्वास्थ्य मॉडल की असलियत सबके सामने है। कब तक आपके द्वारा किए गए काले कारनामों पर पर्दा डालोगे? हर एक भ्रष्टाचारी जेल जाएगा, भारत की चिंता ना करो। Modi जी के नेतृत्व में भारत आगे बढ़ रहा है। दिल्ली को पीछे करने वाली आपको जनता कभी भी माफ नहीं करेगी। इसी के साथ ही Manish Sisodia के ट्वीट को भी रीट्वीट करते हुए BJP दिल्ली के जो पेज है उसने लिखा कि बच्चों के नाम पर सहानुभूति लेना बंद करो Manish Sisodia, आपके द्वारा किया गया भ्रष्टाचार सबके सामने आ चुका है। कट्टर भ्रष्टाचारी हो तुम और हर भ्रष्टाचार की जगह सिर्फ जेल होती है। इसी के साथ ही BJP के IT head Amit Malviya ने रिएक्ट करते हुए लिखा कि दिल्ली सरकार की नई आबकारी नीति मनमानी थी, जिससे सरकारी खजानों को भारी नुकसान हुआ। यदि नीति ठीक होती तो जांच के आदेशों के तुरंत बाद इसे क्यों पलट दिया गया? arvind kejriwal ने सत्येंद्र जैन को भी ईमानदारी का सर्टिफिकेट दिया था, वो अभी भी जेल में हैं, Sisodia भी जल्द जाएंगे। इसी के साथ ही दिल्ली BJP के अध्यक्ष आदेश गुप्ता ने कहा कि 144 करोड़ रुपए शराब माफियाओं के माफ करना, शराब बोतलों की मूल्यों दर कम करना और शराब माफियाओं के साथ मिली भगत कर करोड़ों रुपए का घोटाला करने का नतीजा है कि दिल्ली के राजस्व में अचानक भारी कमी आ गई। इसी के साथ ही आपको बता दें, BJP विधायक विजेंद्र गुप्ता लिखते हैं, शराब नीति में हजारों करोड़ के भ्रष्टाचार में फंसे 11 अधिकारियों के घर जब CBI रेड कर रही है, उसी समय aam aadmi party इनको बचाने के लिए कट्टर ईमानदारी का लेबल लगा रही है। इसी के साथ ही पत्रकार अमन चोपड़ा ट्वीट करते हुए लिखते हैं, पीएम ने तो भ्रष्टाचार के खिलाफ प्रण का जिक्र लाल किले से ही कर दिया था। अगस्त क्रांति शुरू भी हो गई है, शायद अगस्त वाला डर सही साबित हो। आपको बता दें कि देखने को मिला था कि 15 अगस्त के दिन लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री Modi ने सीधे तौर पर यह ऐलान किया था कि भ्रष्टाचार के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और जो भी किसी को बचाने की कवायद कर रहा है, जब उसका भ्रष्टाचार सिद्ध हो चुका है, वो खुद जेल में है, इसके बावजूद अगर कोई उसको भ्रष्टाचार के बावजूद बचाने की कोशिश कर रहा है तो उस पर भी कार्रवाई होगी, ये पीएम Narendra Modi ने कहा था। इसी के साथ ही आपको बता दें, BJP नेता शाजिया इल्मी लिखती हैं, जब नशा मानुष पर आता है पहले विवेक मर जाता है, शर्म करो केजरीवाल। शराब घोटालों में लिप्त अपने साथी Manish Sisodia को बचाने के लिए कम से कम स्कूलों और बच्चों का तो इस्तेमाल ना करो। और मैं बोलूंगी क्योंकि अन्ना हजारे आंदोलन में मेरा श्रम और पसीना भी शामिल था। इसी के साथ ही आपको बता दें, Congress नेता संदीप दीक्षित ने कहा कि दिल्ली सरकार में पिछले सात आठ साल से जो हो रहा था इसमें आश्चर्य ये है कि अब तक रेड क्यों नहीं पड़ी। आबकारी नीति, स्कूल बनाने में धांधली, शिक्षा भर्ती घोटाला, सिविल डिफेंस भर्ती घोटाला, जिसमें भी आप देखेंगे उसमें एक नहीं दस दस छापे पड़ने चाहिए थे। ये चीजें पहले ही हो जानी चाहिए थी। इसी के साथ ही BJP नेता तजिंदर पाल सिंह बग्गा ने कहा कि aam aadmi party देश की एकमात्र ईमानदार पार्टी है जिसके दो दो मंत्री इस वक्त जेल में मौजूद है। इसी के साथ ही प्रवीण शंकर कपूर लिखते हैं, लगता है सत्येंद्र जैन की तरह Manish Sisodia की भी याददाश्त जाने का समय आ गया है। आपको बता दें, लगातार जो ये प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है और CBI के द्वारा ये जो रेड चल रही है इसको लेकर के राजनीतिक माहौल एक बार फिर से गर्मा चुकी है और तमाम जो पार्टी है वो लगातार arvind kejriwal और इसी के साथ ही Manish Sisodia को घेरती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें, पिछले दिनों देखने को मिला था कि दिल्ली के एलजी ने नई आबकारी नीति को लेकर के जांच के आदेश दिए थे, जिसके बाद ये जांच हुई और अब CBI की टीम Manish Sisodia के घर पर पहुंच चुकी है और वहां पर लगातार छापेमारी कर रही है। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।